हेलो बेटा how are you अभी तक हम लोग इंग्लिश में कर रहे थे, अब हम हिंदी सीखेंगे। क्या सीखेंगे? हिंदी में व्यंजन सीखेंगे। और आप लोगों ने अ से अह तक किया है ना लोअर प्रेप में? ओके तो आपने कैसे किया था अ से अह तक का? अ, आम, इ, इमली, ई, ईख, उ, उल्लू। इस तरीके से हमने किया था ना? अब हम लोग व्यंजन करेंगे क से ज्ञ तक, लेकिन हम लोग क से नहीं शुरू करेंगे। हम लोग पैटर्न राइटिंग लेंगे। पैटर्न का मतलब होता है कि जो आपने सीखा हुआ है पैटर्न्स, उससे हम लोग लेकर के हिंदी सीखेंगे। और हम सबसे पहला शब्द जो लेंगे वो है ग। क्या है? ग। ग से गमला, ग से गाय, ग से गगन, और ग से क्या होता है? गेहूँ। आजकल गेहूँ कट रहा है ना? ठीक है तो आपको क्या करना है, मैं आपको सिखाऊँगी कि हम लोग ग कैसे लिखेंगे। सबसे पहले हम लोग ये मार्जिन देख रहे हैं, इसमें इस मार्जिन को हम टच करके डेट लिखेंगे। क्या लिखेंगे? डेट। और फिर यहाँ पर हम लोग क्लास वर्क लिखेंगे और यहाँ हम डे लिखेंगे। ठीक है, और अब देखिए हम लोग ग कैसे करेंगे। हम लोग ने पहले क्या किया, स्टैंड, ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन से हम लोग स्टैंडिंग लाइन करेंगे। क्या करेंगे? स्टैंडिंग लाइन। और फिर हम लोग नीचे से सी बनाएँगे। क्या बनाएँगे? सी। क्या बनाएँगे? सी या सेमी सर्कल। फिर हम लोग एक ऊपर वाली ब्लू लाइन से लेकर के नीचे वाली ब्लू लाइन तक स्टैंडिंग लाइन करेंगे। क्या करेंगे? स्टैंडिंग लाइन। लेकिन हमारा तो ऊपर कुछ भी नहीं है, तो हमें उसको छत देना। क्या देना है? छत, रूफ। क्या देना है? रूफ। हम लोग का सर है ना, कवर्ड है, इस तरीके से इस ग का भी हम लोग ऊपर से देंगे। तो क्या बन गया? ग। क्या बन गया है? ग। एक बार और देखेंगे। ओके, स्टैंडिंग लाइन। क्या कर रहे हैं हम लोग? स्टैंडिंग लाइन, नीचे से सी बनाया। कहाँ से बनाया सी? हमने यहाँ खत्म हुआ ना, उधर से हम लोग ने सी बनाया। फिर अनदर स्टैंडिंग लाइन और फिर स्लीपिंग लाइन। क्या बन गया? ग। क्या बन गया? ग। अब देखिए मैंने ग से क्या बनाया? Slanting line, sleeping line, slanting line, sleeping line. और फिर हमने एक प्लांट बनाया, फ्लावर बनाया। तो ये क्या हुआ? गमला। क्या हुआ? गमला। ग म ला, क्या हुआ? गमला। फिर इसी तरीके से हम लोग गगन बना सकते हैं, है ना? और गाय बना सकते हैं। तो आप लोग भी मुझे चार, कितने पिक्चर्स बनाएँगे? चार पिक्चर्स, फोर पिक्चर्स आप बना के और ये लिख करके मुझे दिखाएँगे, ठीक है? और उसके आगे मैं आपको और भी चीजें बताऊँगी। Thank you, love you sweethearts.